Hello listeners, this is Aniket. तो गाइज आज हम आ गए हैं बैंड थ्योरी ऑफ सॉलिड के पार्ट टू में, जो कि आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि हम इसमें बात करने वाले हैं सेमीकंडक्टर को, पीएन जंक्शन को और जंक्शन डायोड को। तो गाइज इस पार्ट में काफ़ी ज़्यादा मज़ा आने वाला और ये पार्ट काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है आपके लिए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो गाइस सबसे पहले अगर हम बात करें तो हम लोग से पूछा जाता है कि what is semiconductor. तो मैंने कल आपको बताया था कि भाई सेमीकंडक्टर वो होता है जो कभी आपका कंडक्टर के जैसा बिहेव करे और कभी इंसुलेटर के जैसा बिहेव करे। तो मैंने बताया था कि कंडक्टर के जैसा वो बिहेव कब करेगा, जब उस पर टेम्परेचर ज़्यादा होगा, ठीक है। हमने बताया था ना कि सनलाइट जब उस पर ज़्यादा पड़ेगा तो वो बिहेव करेगा कैसा, कंडक्टर के जैसा। आपने पार्ट वन अगर देखा होगा तो आपको क्लियर होगा सेमीकंडक्टर के बारे में कि सेमीकंडक्टर मैंने क्या बताया था। और वो इंसुलेटर के जैसा कब बिहेव करेगा, जब उसका टेम्परेचर जो थर्मल कंडक्टिविटी है वो कितना हो, जीरो हो, ठीक है। हमने बताया था कि सेमीकंडक्टर का जो रेसिस्टेंस होता है, रेसिस्टिविटी होता है, लगभग वन इलेक्ट्रॉन वोल्ट होता है, valence band and conduction band का बीच का गैप। तो बेसिकली हमने नेक्स्ट पार्ट में पढ़ा था कि जो आपका सेमीकंडक्टर होता है वो सिलिकॉन और जर्मेनियम होता है। तो सिलिकॉन और जर्मेनियम जो होता है वो फोर्टीन्थ ग्रुप में बिलोंग करता है। तो बेसिकली वो कितना इलेक्ट्रॉन शेयर करेगा, केवल चार इलेक्ट्रॉन शेयर करेगा। तो अगर हम बात करें प्योर सेमीकंडक्टर की, तो देखिए प्योर सेमीकंडक्टर को हम लोग इंट्रिंसिक सेमीकंडक्टर भी बोलते हैं। उसमें होता क्या है, सपोज that हमारे पास सिलिकॉन है, ठीक है। तो सिलिकॉन के पास कितना टेंडेंसी है कि वो इलेक्ट्रॉन्स को शेयर करेगा, तो चार, क्योंकि वो फोर्टीन्थ ग्रुप में बिलोंग करता है, उसका वैलेंस इलेक्ट्रॉन या फिर उसका वैलेंसी कितना है, चार है। तो एक सिलिकॉन कितना इलेक्ट्रॉन शेयर कर सकता है, चार शेयर कर सकता है, चार से ज़्यादा नहीं शेयर कर सकता है। तो उसके बाद अगर हम इस इस वाले का बात करें तो देखिए यहाँ पे ये वाला इसके साथ, ये वाला इसके साथ, ये वाला इसके साथ, ये वाला इसके साथ, तो इस, इस सिलिकॉन का हालत क्या है, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, मतलब ये सिलिकॉन पूरा अपना ऑक्टेट कंप्लीट कर लिया है। तो गाइस बेसिकली यहाँ पे क्या होता है कि जो सिलिकॉन के एलिमेंट होता है ना, वो क्या करता है, आपस में ही क्या करता है, बहुत ही बढ़िया अपना स्ट्रक्चर तैयार कर लेता है, ठीक है। क्योंकि उसके पास क्या है, चार इलेक्ट्रॉन को शेयर करने का कैपेसिटी है, तो वो क्या करता है कि आपस में ही खुद में ही शेयर करके और अपना क्या करता है, वो एक कंपाउंड तैयार कर लेता है। तो वैसे कंपाउंड को हम लोग बोलते हैं प्योर सेमीकंडक्टर, ठीक है। प्योर इसलिए बोलते हैं क्योंकि ये देखिए अपना एक बॉन्ड बना लिया है आपस में, इसमें कोई फ्री इलेक्ट्रॉन नहीं है, और अगर फ्री इलेक्ट्रॉन नहीं है तो ये क्या होगा, कंडक्ट नहीं कर पाएगा इलेक्ट्रिसिटी। और अगर ये कंडक्ट कर देता है इलेक्ट्रिसिटी तो हम लोग इसको बोलते हैं कि भाई ये सेमीकंडक्टर है ही नहीं, कंडक्टर हो गया। तो बेसिकली यहाँ पे जब ऐसा कोई कंपाउंड हम लोग को दिखता है तो हम लोग उसको बोलते हैं प्योर सेमीकंडक्टर या फिर इंट्रिंसिक सेमीकंडक्टर। तो यहाँ पे अगर हम बात करें तो यहाँ पे होगा एब्सोल्यूट जीरो टेम्परेचर पे ये कैसा बिहेव करेगा, इंसुलेटर के जैसा बिहेव करेगा, आप सबको पता है।
उसके बाद बेसिकली अगर हम बात करें तो देखिए यहाँ पे जो इलेक्ट्रॉन है ना, अगर वो वैकेंट हो जाता है, वो खाली हो जाता है, तो वहाँ पे जो चीज़ बनेगा उसको हम लोग बोलेंगे होल। तो यही यहाँ पे लिखा हुआ है the vacancy of electron in covalent bond called hole. जो इलेक्ट्रॉन अगर यहाँ से निकलता है कोवेलेंट बॉन्ड में तो वो क्या कहला जाता है, होल कहला जाता है, ठीक है। तो गाइज अब ये क्या है, जैसे सपोज that आपको मैं थोड़ा सा समझाता हूँ कि हुआ क्या, ये प्योर सेमीकंडक्टर था, ठीक है। तो अगर हम यहाँ से किसी भी इलेक्ट्रॉन को निकालते हैं, अब सर ये निकलेगा कैसे, तो मैंने आपको बताया था ना सेमीकंडक्टर में क्या होता है, आप अगर हीट दोगे तो वहां से क्या होता है, इलेक्ट्रॉन इजेक्ट करता है। तो जैसे ही हम अगर सपोज that इस पे हीट देते हैं, सनलाइट देते हैं, तो ये इलेक्ट्रॉन क्या होगा, यहाँ से सपोज that निकल जाता है। तो जैसे ही इलेक्ट्रॉन यहाँ से निकलेगा तो यहाँ पे क्या बन जाएगा, एक छोटा सा होल बन जाएगा, ठीक है। तो गाइस ये जो होल बनेगा वो किसकी वजह से बनेगा, ये वैकेंसी ऑफ इलेक्ट्रॉन की वजह से। सपोज that electron यहाँ पे निकल करके आ गया, ठीक है। तो गाइस प्योर सेमीकंडक्टर में होता क्या है कि जितना होल्स होता है ना उतना ही वहां पे क्या होता है, इलेक्ट्रॉन्स होता है, ठीक है। आप अगर हीट दे रहे हो तो वो क्या हो रहा है, जितना वहां पे होल्स बन रहा है उतना ही वहां पे इलेक्ट्रॉन्स बन रहा है, उतना ही वहां पे इलेक्ट्रॉन्स निकल रहा है। तो इसी कारण से उसको हम लोग बोलते हैं कि भाई ये प्योर सेमीकंडक्टर है, ठीक है। तो बेसिकली आपको यही कुछ पॉइंट्स याद रखने हैं प्योर सेमीकंडक्टर और इंट्रिंसिक सेमीकंडक्टर के लिए। आपका जो मेन टॉपिक है वो आपका आता है एक्सट्रिंसिक सेमीकंडक्टर या फिर इम्प्योर सेमीकंडक्टर में, तो इसको बहुत अच्छे से समझना है। तो देखिए गाइस, हम लोग को क्या करना है सेमीकंडक्टर में, बेसिकली क्या करना है, हम लोग को करंट प्रोड्यूस कराना है। अब करंट कैसे प्रोड्यूस होगा, जब उसके अंदर हम लोग फ्री इलेक्ट्रॉन्स को क्रिएट कर सकते हैं। तो हमने देखा कि अगर हम हीट प्रोड्यूस करते हैं, हीट इसमें डालते हैं, तो यहाँ पे क्या होता है, होल जनरेट्स होता है और ये क्या होता है, इलेक्ट्रॉन यहाँ से इजेक्ट हो जाता है, ठीक है। बेसिकली हमने यही देखा। तो हम क्या करेंगे कि कोई भी सेमीकंडक्टर को लेंगे और उस पर क्या करेंगे, हीट देंगे, और जैसे ही हीट देंगे तो यहाँ से क्या होगा, इलेक्ट्रॉन निकलेगा। अब जब ये इलेक्ट्रॉन यहाँ से निकल गया तो यहाँ पे एक एक्स्ट्रा इलेक्ट्रॉन हो गया। अब ये इलेक्ट्रॉन सपोज that कि आप समझिए कि ये इजेक्ट हो गया तो ये फ्री इलेक्ट्रॉन की तरह मूव करने लगेगा। अब तो ये फ्रीली मूव करेगा ना, क्योंकि कहीं पे होल तो है नहीं, ठीक है ना। अब अगर कहीं पे होल रहेगा तब ना इलेक्ट्रॉन जाएगा। अब यहाँ पे कहीं तो होल है नहीं, तो ये इलेक्ट्रॉन फ्रीली मूव करने लगेगा। अब क्या हुआ कि ये जो होल है, इस होल को देख करके इस इलेक्ट्रॉन को लालच आएगा, इस इलेक्ट्रॉन को लालच आएगा, मतलब इस इस होल को देख करके बहुत सारे इलेक्ट्रॉन को लालच आएगा और वो क्या होगा कि इसमें जाना चाहेगा। तो आपके मन में ये डाउट उठ रहा होगा कि सर ये ये इलेक्ट्रॉन यहाँ पे क्यों नहीं जाना चाहता है, तो क्योंकि ये इसी से इजेक्ट हुआ है, इसी कारण से यहाँ से नहीं जाना चाहता है, ठीक है। तो अब क्या होगा कि सपोज that मान लेते हैं कि ये वाला इलेक्ट्रॉन उठ करके यहाँ चला गया, ठीक है। तो जैसे ही ये वाला इलेक्ट्रॉन उठ करके यहाँ जाएगा तो क्या होगा, ये वाला पार्ट यहाँ पे ऐसे ये फुलफिल हो जाएगा पूरा, और ये जो होल हो जाएगा ये यहाँ आ जाएगा, ठीक है। अब इस होल को देख करके ये वाला इलेक्ट्रॉन सपोज that यहाँ आ गया, तो ये वाला पार्ट क्या हो गया, होल हो गया। तो इस तरह से क्या होने लगता है कि जैसे ही हम लोग हीट इसमें प्रोड्यूस करते हैं, क्या होता है कि होल जो है ना वो क्या होता है, मूव करने लगता है। और जब होल मूव करने लगता है तो हम लोग को तो यही कराना था ना कि हम लोग को क्या कराना था, इलेक्ट्रॉन्स को मूव कराना था। तो यहाँ जब हम होल मूव कर रहा है, इसका मतलब इलेक्ट्रॉन मूव कर रहा है, इलेक्ट्रॉन उठ के यहाँ जा रहा है, फिर यहाँ जा रहा है, तो इलेक्ट्रॉन मूव कर रहा है। तो गाइस बेसिकली हम लोग क्या करेंगे, अगर हम लोग को सेमीकंडक्टर से इलेक्ट्रिसिटी कंडक्ट करना है तो हम बेसिकली यही करेंगे, या तो हम होल बढ़ा देंगे या तो हम इलेक्ट्रॉन्स बढ़ा देंगे। ऐसे अगर हम बॉन्डेड फॉर्म में रखेंगे तो हमारा कुछ नहीं होने वाला है। तो हम क्या करेंगे, या तो होल बढ़ा देंगे या तो इलेक्ट्रॉन्स बढ़ा देंगे। तो गाइस हम लोग एक्सट्रिंसिक सेमीकंडक्टर और जो आपका इम्प्योर सेमीकंडक्टर है उसमें हम लोग यही करने वाले हैं कि उसमें हम लोग क्या करेंगे, या तो होल को बढ़ा देंगे या तो हम लोग क्या करेंगे, इलेक्ट्रॉन्स को बढ़ा देंगे। ठीक है, क्यों? क्योंकि देखिए अगर आप सेमीकंडक्टर को इम्प्योर नहीं कीजिएगा ना तो वो इलेक्ट्रिसिटी कंडक्ट नहीं कर पाएगा। तो हम लोग यहाँ पे क्या कहते हैं कि इसको हम लोग इम्प्योर करते हैं। तो इम्प्योर करने के लिए हम लोग इसको दो तरह से इम्प्योर कर सकते हैं। ठीक, पहला क्या, या तो आप होल बढ़ा दो या तो आप इलेक्ट्रॉन्स बढ़ा दो। तो अगर हमको इसमें होल बढ़ाना है तो हम क्या करेंगे, हम लोग इसमें क्या करेंगे, डॉपिंग करेंगे। अब ये डॉपिंग क्या है सर? तो डॉपिंग का मतलब होता है कि किसी प्योर सेमीकंडक्टर में क्या करना, इंप्योरिटीज को ऐड करना। अब सर इंप्योरिटीज का मतलब क्या होता है? तो इंप्योरिटीज का मतलब समझिए कि उसके आसपास का, जैसे सपोज that कि सिलिकॉन जो है वो सिलिकॉन क्या है, फोर्टीन ग्रुप का एलिमेंट है। अब हम क्या करेंगे कि फोर्टीन से बगल वाला क्या हो गया, थर्टीन ग्रुप, और फिर फोर्टीन से आगे क्या हो गया, फिफ्टीन ग्रुप। तो या तो हम थर्टीन ग्रुप के एलिमेंट को इसमें मिक्स कर देंगे या तो हम फिफ्टीन ग्रुप के एलिमेंट को इसमें मिक्स कर देंगे। तो वो क्या हो गया, इंप्योरिटीज को हम ऐड कर दी, मतलब उसके जो पीछे वाला था या फिर उसके जो आगे वाला था उस एलिमेंट्स को उठाए और उसमें मिक्स कर दिया, तो वो इंप्योरिटीज बन गया। तो यहाँ पे बेसिकली यही होता है कि पी टाइप में क्या होता है कि when doped by the thirteen group element, हम लोग जब उसको थर्टीन ग्रुप एलिमेंट के साथ डॉप्ड करेंगे तो क्या होगा, और जब हम लोग उसको फिफ्टीन ग्रुप एलिमेंट के साथ डॉप्ड करेंगे तो क्या होगा। तो जब हम थर्टीन के साथ डॉप्ट करते हैं तो उसका नाम पड़ता है पी टाइप। तो बेसिकली अगर देखिए हमारे पास क्या होता है, सिलिकॉन, सिलिकॉन के पास क्या है, चार है, चार इलेक्ट्रॉन शेयर करने की एबिलिटी है। तो होगा क्या कि जब हम इसमें एल्युमिनियम मिलाएं तो एल्युमिनियम तो भाई थर्टीन ग्रुप का है, तो इसका मतलब इसका वैलेंसी कितना है, थ्री है, तो मतलब ये तीन इलेक्ट्रॉन्स को क्या करेगा, शेयर करेगा। तो क्या होगा कि यहाँ पे सिलिकॉन और एल्युमिनियम के बीच में बॉन्ड बनेगा। तो जैसे देखिए कैसे बॉन्ड बनेगा, एक सिलिकॉन क्या बनाता है, चार, तो देखिए यहाँ पे एक दो तीन चार है, यहाँ पे भी एक दो तीन चार, अब यहाँ पे भी क्या है, एक दो तीन चार। लेकिन अब एल्युमिनियम के पास क्या है, एल्युमिनियम के पास तो अब तीन ही है ना, वो तो तीन ही शेयर करेगा। तो बेसिकली यहाँ पे क्या होगा, एक दो तीन, जो चौथा है यहाँ पे देखिए, यहाँ पे क्या होगा कि ये वाला इसके साथ बना लिया, ये वाला इसके साथ बना लिया, ये वाला इसके साथ बना लिया, लेकिन जब यहाँ बात आएगा तो यहाँ पे क्या होगा, ये यहाँ पे वैकेंट हो जाएगा, मतलब यहाँ पे खाली जगह मिल जाएगा। तो यहाँ पे क्या बन गया, होल बन गया ना। तो हम लोग क्या करते हैं कि उसमें एल्यूमिनियम मिलाए तो क्या बन गया, होल बढ़ गया। और हम लोग को तो यही करना था ना, होल बढ़ाइए चाहे इलेक्ट्रॉन्स बढ़ाइए, तभी तो आपका इलेक्ट्रिसिटी कंडक्ट होगा। तो हम लोग बेसिकली यहाँ पे क्या कर दिए, होल बढ़ा दिए। यहाँ पे अगर होल बढ़ाते हैं तो होल बढ़ाने की वजह से कैसा चार्ज क्रिएट होगा, प्लस चार्ज क्रिएट होगा। इसी तरह से हम लोग इसको पॉजिटिव मतलब कि पी टाइप का नाम देते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे बेसिकली अगर हम कुछ पॉइंट्स देखें तो यहाँ पे क्या होगा कि मेजोरिटी चार्ज कैरियर जो होगा वो किसका होगा, होल का होगा। और इसमें जो इंप्योरिटीज होगा वो कैसा इंप्योरिटीज होगा, एक्सेप्टर टाइप इंप्योरिटी होगा, मतलब ये यहाँ पे इलेक्ट्रॉन को एक्सेप्ट करना चाहता है, ठीक है, एक्सेप्टर टाइप इंप्योरिटीज है। और जो यहाँ पे इंप्योरिटीज है वो थोड़ा सा ट्राइवैलेंट है। ट्राइवैलेंट का मतलब कि देखिए ये एल्यूमिनियम की वजह से आया और एल्यूमिनियम के पास क्या था, तीन इलेक्ट्रॉन्स का शेयर करने के लिए, तो तीन है, इसी कारण से यहाँ पे ट्राई, और यहाँ पे वैलेंट का मतलब वैलेंसी, तो ट्राई वैलेंसी की वजह से इंप्योरिटीज क्रिएट हुआ, इसी कारण से हम इसको क्या बोलते हैं, ट्राई वैलेंट इंप्योरिटी, ठीक है। तो बेसिकली पी टाइप सेमीकंडक्टर यही होता है जिसमें हम लोग क्या करते हैं, होल को क्रिएट करते हैं। और एन टाइप सेमीकंडक्टर में क्या होता है कि हम लोग उसको फिफ्टींथ ग्रुप वाले के साथ डॉपिंग कराते हैं। तो जब हम उसको फिफ्टीन ग्रुप वाले के साथ डॉपिंग कराएंगे तो बेसिकली क्या होगा, फिफ्टीन ग्रुप में पांच इलेक्ट्रॉन आ गया और सिलिकॉन के पास तो चार ही है, तो मतलब एक एक्स्ट्रा रहेगा। तो देखिए यहाँ पे बेसिकली यही हो रहा है, सिलिकॉन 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 सिलिकॉन, ठीक है। तो यहाँ पे ये लोग अपना चारों के साथ बना रहे हैं, लेकिन यहाँ पे जो फॉस्फोरस है, फॉस्फोरस के पास क्या है, पांच इलेक्ट्रॉन है, तो मतलब ये देखिए चार तो इसके साथ दे दिया, सिलिकॉन के साथ बन गया, लेकिन एक एक्स्ट्रा इलेक्ट्रॉन यहाँ पे आ गया ना, तो यहाँ पे क्या हो गया, इलेक्ट्रॉन को हम लोग बढ़ा दिए, और यहाँ पे हम लोग क्या बढ़ाए थे, होल्स को बढ़ाए थे। तो यहाँ पे जो मेजोरिटी चार्ज कैरियर होगा वो किसका होगा, इलेक्ट्रॉन्स का होगा। और यहाँ पे जो इंप्योरिटीज होगा वो कैसा होगा, डोनर टाइप, मतलब ये डोनेट करने वाला इंप्योरिटीज होगा, मतलब ये देने वाला इंप्योरिटीज होगा, ठीक है। और ये क्या है, ये पेंटावैलेंट इंप्योरिटीज है। पेंटावैलेंट का मतलब कि इसमें पांच वैलेंसी की वजह से हो रहा है, इसी कारण से ये पेंटावैलेंट इंप्योरिटीज है। तो गाइस अगर बेसिकली बात किया जाए तो इंट्रिंसिक सेमीकंडक्टर क्या है, जो एकदम प्योर सेमीकंडक्टर होता है, जो एकदम चार इलेक्ट्रॉन के शेयरिंग की वजह से बनता है, ठीक है। और वो एब्सोल्यूट जीरो टेम्परेचर पे क्या होता है, वो एकदम इंसुलेटर के जैसा बिहेव करता है, ठीक है। और इसमें नंबर ऑफ होल और नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स क्या होता है, इक्वल होता है। और अगर हम एक्सट्रिंसिक की बात करें तो एक्सट्रिंसिक सेमीकंडक्टर में दो पार्ट होता है, एक होता है पी टाइप और एक होता है एन टाइप। पी टाइप का मतलब उसमें हम लोग डॉपिंग करते हैं थर्टीन ग्रुप वाले के साथ, और एन टाइप का मतलब कि उसमें हम लोग डॉपिंग करते हैं फिफ्टीन ग्रुप वाले के साथ, ठीक है। मतलब पी टाइप में होल क्रिएट होता है और एन टाइप में क्या होता है, इलेक्ट्रॉन्स क्रिएट होता है, ठीक है। और पी टाइप जो होता है वो ट्राईवैलेंट इंप्योरिटीज होता है और एन टाइप जो होता है वो होता है पेंटावैलेंट इंप्योरिटीज। तो गाइस इसके बाद हम बात कर लेते हैं इसका थोड़ा सा डिफरेंस को और उसको पॉइंट्स में थोड़ा सा देख लेते हैं जल्दी से, लेकिन इससे पहले आप इसका स्क्रीनशॉट लीजिए। तो देखिए सबसे पहले इंट्रिंसिक सेमीकंडक्टर और एक्सट्रिंसिक सेमीकंडक्टर देखते हैं। इसमें क्या है कि it is an pure semiconductor और ये क्या हो जाएगा, it is a impure form of semiconductor, ठीक है। It has a low electrical conductivity, इसका इलेक्ट्रिकल कंडक्टिविटी बहुत ही लो होगा और इसका इलेक्ट्रिकल कंडक्टिविटी बहुत ही हाई होगा। The number of electron is equal to the number of hole, इसका जो नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन है वो इक्वल होगा किसके, नंबर ऑफ होल के। और यहाँ पे क्या होगा, यहाँ पे थोड़ा सा अलग होगा क्योंकि यहाँ पे दो टाइप होता है एक्सट्रिंसिक में। पी टाइप में क्या होगा कि नंबर ऑफ होल ज्यादा होगा किसके हिसाब से, नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन के हिसाब से। और एन टाइप में क्या होगा, नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन ज्यादा होगा किसके हिसाब से, होल के हिसाब से। तो गाइस मैं इसको याद करने का आपको एक तरीका बताता हूं, अगर आपको अच्छा लगे तो ठीक है, नहीं तो फिर जो आपको समझ में आता है कर लीजिएगा। देखिए यहाँ पे क्या है कि जब in N type number of free electron is greater than number of hole, तो होगा क्या, यहाँ पे जो एन टाइप है ना, एन फोर क्या होता है, नेगेटिव, और इलेक्ट्रॉन क्या होता है, नेगेटिव होता है। तो समझिएगा कि एन टाइप का मतलब इलेक्ट्रॉन ज्यादा होगा किसके कंपेयर में, होल के कंपेयर में।
और एन टाइप में अगर इलेक्ट्रॉन ज़्यादा है तो पी टाइप में क्या होगा, होल ज़्यादा होगा, बेसिक सा बात है, उसका अपोजिट। तो आपको अगर समझ में आता है तो ठीक है, नहीं तो फिर आप जैसे याद करना चाहते हो कर लेना। यहाँ पे क्या होगा, width of the forbidden gap is quite large, और यहाँ पे क्या होगा, width of the forbidden gap is small. इसका विड्थ जो होगा फॉरबिडन गैप का बहुत स्मॉल होगा, यहाँ पे बहुत ज़्यादा होगा। यहाँ पे जो इलेक्ट्रिकल कंडक्टिविटी है वो डिपेंड करेगा किस पे, टेम्परेचर पे, बट यहाँ पे जो इलेक्ट्रिकल कंडक्टिविटी है वो डिपेंड करेगा टेम्परेचर पे, और साथ ही साथ ये कितना क्वांटिटी ऑफ इंप्योरिटीज उसमें क्या किया गया है, ऐड किया गया है उस पर, ठीक है। तो ये बेसिक है इंट्रिंसिक और एक्सट्रिंसिक सेमीकंडक्टर का डिफरेंस आता है एग्जाम में, इसीलिए आप इसको अच्छे से समझ लीजिएगा, ठीक है। अब बात कर लेते हैं हम लोग पी टाइप और एन टाइप की। तो देखिए पी टाइप सेमीकंडक्टर में क्या होगा, it is obtained by the adding trivalent impurities. हम लोग पढ़े थे ना अभी, इसमें हम लोग थर्टीन ग्रुप का एलिमेंट ऐड करते हैं, तो मतलब कि ट्राइवेलेंट इंप्योरिटीज के एडिंग की वजह से पी टाइप सेमीकंडक्टर बनता है, और पेंटावेलेंट इंप्योरिटीज की वजह से क्या बनता है आपका एन टाइप सेमीकंडक्टर बनता है, ठीक है। इसमें जो मेजर चार्ज कैरियर्स होता है वो क्या होता है, होल्स होते हैं, और इसमें जो माइनर चार्ज कैरियर होता है वो क्या होता है, इलेक्ट्रॉन होता है। जस्ट इसका अपोजिट यहाँ पे क्या हो जाएगा, मेजर चार्ज कैरियर इलेक्ट्रॉन हो जाएगा और माइनर चार्ज कैरियर क्या हो जाएगा, होल्स हो जाएगा, ठीक है। इसके बाद इस यहाँ जो होल डेंसिटी होगा एन एच, वो क्या होगा, ग्रेटर होगा किससे, इलेक्ट्रॉन से, एन ई से, ठीक है, होल डेंसिटी एन ई। और यहाँ पे क्या होगा कि इलेक्ट्रॉन डेंसिटी एन ई वो क्या होगा, ग्रेटर होगा होल डेंसिटी एन एच से। तो गाइज ये आपका पी और एन टाइप का डिफरेंस है, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है। तो गाइज ये डिफरेंस आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको आप अच्छे से समझ लीजिएगा, ठीक है। और इसके बाद हम लोग बात करने वाले हैं जंक्शन डायोड के बारे में, पीएन जंक्शन डायोड के बारे में, ठीक है। फिर उसके बाद हम लोग पढ़ेंगे एनपीएन जंक्शन और पीएनपी जंक्शन, उसके बाद चैप्टर क्लोज, चैप्टर खत्म। तो गाइज जल्दी से इसका आप स्क्रीनशॉट लीजिए।